सभी किसान मित्रों को ब्रजेश तिवारी का राम राम, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल, सभी को आदाब। मित्रों, आज हम जो आप लोगों को जाफराबादी भैंसों का लॉट दिखा रहे हैं, इसमें बहुत बढ़िया बढ़िया भैंसें मध्य प्रदेश के ग्राहकों ने खरीदी हैं और ये भैंसें सेल आउट होके मध्य प्रदेश में देवास देवास डिस्ट्रिक्ट में कहीं भीलखेड़ी गांव है, वहां के ग्वालियर सिंह जी ने खरीदा है। वो गांव के सरपंच भी हैं। उन्होंने आठ भैंसों का लॉट बहुत शानदार शानदार भैंसों का बनाया है। जो आप लोग ये सेकंड टाइम की पाड़ी देख रहे हैं, बहुत बढ़िया आंचल की है और एकदम जवान भैंस है। दूसरी जो आप लोग देख रहे हैं, ये भी सेकंड लैक्टेशन की है। इस इस लाइन में जो आप लोगों को देखने को मिलेंगी, वो तीनों को तीनों सेकंड लैक्टेशन की हैं। कोई आठ दिन की कच्ची है तो कोई दस दिन की। दूसरी जो आप लोग ये देख रहे हैं, ये भी आठ दिन की कच्ची है। और जो इनकी दूध क्षमता की अगर हम बात करें तो ये सोलह सोलह लीटर दूध क्षमता की भैंसें हैं। आप लोग तीसरी देखें, तीसरी भी ब्रिड की भैंसें हैं, ब्रिड की भैंस है और ये भी सेकंड लैक्टेशन में है। तीनों की तीनों भैंसें जो है बहुत अच्छी मिल्क यील्ड की हैं। इसमें दो की बहुत अच्छी प्योरिटी है और जो पहली भैंस है वो सेकंड टाइमर आंचल में बहुत खूबसूरत है। और इसमें जो अगली भैंस आप लोग देख रहे हैं, ये आज सुबह इसका चीक खाली किया गया है और जो इसकी मिल्क कैपेसिटी, ये इसकी पाड़ी है। इसमें जो भैंसें उन्होंने खरीदी हैं, जनी हुई वो पाड़ी वाली खरीदी हैं। तो आप लोग अगर पाड़ी वाली भैंसें ऐसी लेना चाहते हैं तो लाला भाई के लाला भाई से आप लोग संपर्क करें और बहुत जेन्युइन रेट में उन्होंने ख़रीदा है। ऐसा नहीं है कि जूनागढ़ में ही सस्ती मिले, भावनगर में भी बहुत सस्ती सस्ती भैंसें मिल जाती हैं। बस एजेंट अच्छा होना चाहिए और लाला भाई ने ये प्रूफ करके दिखाया है। बहुत अच्छा रिस्पांस ग्राहकों का, ग्राहकों को दिया है और ग्राहकों ने भी बहुत अच्छी अच्छी भैंसें यहाँ से ख़रीद के प्राप्त किया है। अगर किसी मित्र को भीलखेड़ी गांव के आसपास में कोई भैंसें लेना है तो आप लोग ग्वालियर सिंह जी से संपर्क कर लें। आप लोगों को बहुत बढ़िया जेन्युइन रेट में मिल जाएंगी, आपको दौड़ना भी नहीं पड़ेगा। और जो मित्र ये वाली भैंस देख रहे हैं, ये टाइम का 11-11 लीटर अभी कर रही है, ये 12 दिन की जनी है। और दूसरी जो आप लोग देख रहे हैं, ये भी 22 लीटर की भैंस है। तो इसमें जो पूरी भैंसों का पूरी भैंसों का कलेक्शन रहा है।
चार भैंसें ऐसी सेलेक्ट की गई हैं जो 20 लीटर की हों, 20 लीटर प्लस की हों और चार भैंसें ऐसी सेलेक्ट की गई हैं जो 20 लीटर के नीचे की हैं। तो आप लोगों को अगर ऐसी क्वालिटी की भैंसें चाहिए तो आप लोग लाला भाई से संपर्क करें और रेट भी बहुत जेन्युइन है, यानी कि जो आप लोग रेट इसमें देखेंगे वैसे उन्होंने रेट बताने से मना किया है, चूँकि ये भैंसें उनको कुछ सेल आउट भी करना है दो चार, तो आप लोग अगर उनके नज़दीक में हैं तो उनसे संपर्क कर सकते हैं जिसको एक दो भैंस लेना है। और अगर आपको विस्तृत रेट की जानकारी लेना है तो आप लोग लाला भाई से संपर्क कर लें और उनसे एक एक भैंस का रेट जानकारी कर लें। बहरहाल मैं ये कह सकता हूँ कि काफ़ी जेन्युइन रेट में और एजेंटों की अपेक्षा बहुत जेन्युइन रेट रहा है और जो भी भैंसें उन्होंने ख़रीदा है डायरेक्ट किसानों की ख़रीदा है। तो आप भी जब गुजरात विजिट करें तो किसानों की भैंसें प्रिपेयर करें कि किसान की भैंसें अधिक से अधिक खरीदें और अधिक से अधिक आप लोग फ़ायदा उठाएं। ये काफ़ी बड़ी बड़ी भैंसें हैं, हो सकता है कि ये आपको थोड़ा सा एज में ज़्यादा लगें, बट ये किसानों के यहाँ की हैं तो उतनी अच्छी मेंटेनेंस नहीं हो पाती है और कोई भी इसमें मॉडिफिकेशन नहीं है। वीडियो में जो भी एक्चुअल है वही हम आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो आप लोग अगर ऐसी 20 प्लस की भैंसें लेना चाहते हैं तो बहुत जेन्युइन रेट में आप लोगों को लाला भाई प्रोवाइड कर देंगे। आज की वीडियो आप लोगों को कैसी लगी आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताएं। जय हिंद।